हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग? तो जैसे कि आपको पता है कि हमने Lucent gk की एक सीरीज़ शुरू की हुई थी और उसी को कंटिन्यू करते हुए आज हिस्ट्री के पोर्शन में आज हम एक लेक्चर लेके आए हैं जो कि है लेक्चर नंबर 22 और आज हम पढ़ने वाले हैं Mesolithic Age के बारे में। देखिए, मीज़ो मतलब मिडल और लिथिक मतलब स्टोन एज। तो जो Middle stone age है, जैसे कि पिछले लेक्चर में हमने स्टडी किया था पैलियोलिथिक एज के बारे में, तो उसी से जो नेक्स्ट एज है Mesolithic Age, जो Middle stone age है, आज उसके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं कि जो Mesolithic Age के जो पीपल थे वो किस तरीके के इम्प्लीमेंट्स हैं, टूल्स हैं, वो इस्तेमाल करते थे, प्लस उनका खाना कैसा था, वो क्या खाते थे, किस तरीके से रहते थे, उनके शेल्टर कैसे थे और क्या-क्या काम उन्हें आता था, उनके बारे में आज हम स्टडी करने वाले हैं। प्लस लास्ट में हम कुछ देखेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट Mesolithic साइट्स जो कि Lucent gk book में दी गई हैं। तो चलिए स्टडी करते हैं आज का लेक्चर। तो देखिए, जैसे कि आप देख पा रहे हैं Mesolithic Age जो कि एक Middle stone age है, वो स्टार्ट हुई थी 9000 बीसी से और कब तक चली थी, 4000 बीसी तक। तो जो टर्म है मेसोलिथिक, ये क्या है, एक ग्रीक वर्ड है जो कि ग्रीक लैंग्वेज से आया है, जिसमें मीज़ो का मतलब होता है मिडल और लिथिक का मतलब होता है स्टोन, इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, Middle stone age भी कहा जाता है। ये क्या थी, एक इंटरमीडिएट स्टेज थी, यानी कि पैलियोलिथिक और नियोलिथिक के बीच की एक स्टेज थी जिसको बोला जाता है Mesolithic। ये क्या था, एक बीच का पीरियड था ट्रांजिशन का, मतलब जिसमें क्या है थे, चेंजेस होना स्टार्ट हो गए थे, लेकिन क्या है, एग्जैक्ट चेंजेस नहीं आए थे। इसीलिए इसको क्या है भाई, इसको ना तो पैलियोलिथिक की कैटेगरी में रखा गया और ना ही इसको क्या है नियोलिथिक की कैटेगरी में रखा गया। इसको एक नया नाम दे दिया गया जिसको बोला गया Mesolithic Age। जो मीजोलिथिक पीपल थे ना, वो क्या थे, उन्होंने मतलब वो काम तो एग्जैक्टली किसकी तरह करते थे, थोड़े बहुत पैलियोलिथिक की पीपल की तरह करते थे, लेकिन थोड़ा सा उनमें चेंज आ गया था। और जो कैटेगरी है, यानी कि जो क्रेडिट है इस एज को खोजने का, वो गया था किसको, मिस्टर जॉन इवेंस को। ये जो था, इन, ये जो पर्सन था, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने अलग-अलग साइट्स पे से अलग-अलग चीज़ें फाइंड आउट की थी। जो मोस्ट इम्पोर्टेंट साइट्स हैं वो इन्होंने खोजी थी, जहाँ से हमें एविडेंसेस मिले थे Mesolithic Age के। तो जो सबसे पहली साइट थी वो थी सक्कर एंड रोहरी, और ये कहाँ से मिली है, ये हमें सिंध, जो आज का सिंध है पाकिस्तान में है, वहाँ से ये साइट इन्होंने खोजी थी। कब खोजी थी, 1866 में। फिर कुछ बात करते हैं कि जो मीजोलिथिक पीपल थे उनकी ह्यूमन लाइफ कैसी थी, यानी कि वो किस तरीके से रहते थे। तो जो फर्स्ट पॉइंट है वो है टेमिंग ऑफ एनिमल्स, यानी कि जो पर्सन्स थे Mesolithic पीरियड में, उन्होंने क्या, वे क्या करते थे, उन्होंने जानवरों को पालना शुरू कर दिया था, यानी कि थोड़े चेंजेस आए थे मीजोलिथिक मैन में। और उन्होंने क्या किया था, पैलेोलिथिक पीपल की तरह रहते थे, हाँ शिकार करते थे मोस्टली, फूड गैदर करते थे, लेकिन उन्होंने साथ में क्या किया था, एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना यानी कि पालना उन्होंने शुरू कर दिया था। जैसे कि आज करते हैं लोग, क्या करते हैं, भैंसों को रखते हैं, गाय को रखते हैं, एनिमल हस्बेंड्री करते हैं। ये तो बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पे हो गया, लेकिन उस टाइम पे क्या था, कुछ एक डॉग्स को, जैसे कि किसी किसी के घर में गादी गाय हो गई, शीप हो गई, गोट हो गई, ये बफेलो, वाइल्ड हॉर्स, डॉग, ये सब कुछ क्या था, उन्होंने अपने पास रखना शुरू कर दिया था, पालना उन्होंने शुरू कर दिया था। और जो सबसे पहले एविडेंस मिलते हैं कि भाई सबसे पहले एनिमल्स कहाँ रखे जाने लगे या हमें एविडेंस कहाँ से मिले सबसे पहले, तो वो हमें मिले थे आदमगढ़ से, जो कि कहाँ पे है, मध्य प्रदेश में है। और कहाँ से मिले हमें, बाघोर से मिले थे, जो कि एक राजस्थान में एक प्लेस है। फिर अगर हम बात करें, सेकंड पॉइंट है ब्यूरियल ऑफ डेड, यानी कि डेड पर्सन्स को कैसे ट्रीट किया जाता था। अभी हमने पैलियोलिथिक एज में पढ़ा था कि जो डेड पर्सन था उसको क्या था, खुले में छोड़ दिया जाता था, जिसको कोई भी पर्सन मतलब एनिमल है वो एनिमल या फिर बर्ड्स क्या उसको फीड कर लेते थे। लेकिन इसमें क्या है, थोड़ा सा डिफरेंट, थोड़ा सा क्या कहें कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया था कि भाई इसमें क्या है, जो डेड पर्सन था उसको क्या कर दिया जाता था, उसको दफना दिया जाता था। और इसकी तो हमें क्या है, बहुत सारे साइट्स मिली हैं जहाँ से हमें क्या है, डेड पर्सन्स की बॉडी मिली है। तो इसमें क्या था, जो डेड बॉडीज़ थी उनको क्या था, एक प्रॉपर प्रोसेस से दफनाया जाता था। और क्या था, उनके साथ में बहुत सारी चीज़ भी रखी जाती थी, जैसे कि अलग-अलग खाने का मटेरियल हो गया, टूल्स हो गए, वेपन्स हो गए, या फिर क्या है साथ में उनके जो प्यारी चीज़ होती थी ना, बहुत प्यारी चीज़, जैसे कि कोई डॉग हो गया, कोई ज्वेलरी हो गई, वो भी साथ में उनके दफना दिया जाता था। क्योंकि इन लोगों का ऐसा मानना था कि इसके बाद जो पर्सन कहीं और जन्म लेगा तो ये सारी चीज़ क्या है उसके साथ जाएंगी। तो इसीलिए क्या है कि आज हमें जो भी साइट्स मिलती हैं मीजोलिथिक या फिर जो बड़े-बड़े मेगालिथ हमें मिलते हैं, वहाँ पे हमें क्या मिलता है, अलग-अलग साइट्स के पास में, अलग-अलग स्केलेटन्स के पास में हमें क्या है, बहुत सारी ज्वेलरी मटेरियल वगैरह मिलते हैं हमें। जैसे आपने बहुत बार न्यूज़ में देखा होगा या फिर क्या आपने बुक्स में भी पढ़ा होगा कि हमें कोई भी साइट मिली है उसके पास से हमें क्या है, कोई भी एक पॉट मिला है जिसमें से क्या निकले हैं, सोने के सिक्के निकले हैं, या फिर क्या है, दो ह्यूमंस की डेड बॉडी मिली है, प्लस में वहाँ पे क्या है, डॉग की भी डेड बॉडी मिली है। तो ये सब क्या है, उन लोगों का मानना था कि ये सारी चीज़ें क्या हैं, इंसान के मरने के बाद जब वो दूसरा जन्म कहीं पे लेता है तो वहाँ पे उसके साथ जाती है।
तो ये सब चीज़ें हमें अलग अलग स्केलेटन्स देखिए, आप देख सकते हैं आदमगढ़ से मिला है, साथ में एक डॉग का स्केलेटन मिला है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो डॉग है वो क्या है, सबसे ओल्डेस्ट कंपेनियन है, सबसे पुराना दोस्त है किसका, मनुष्य का। और भी बहुत सारी हमें मीजोलिथिक साइट्स मिली हैं। फिर अगर हम पैलियोलिथिक को इससे कंपेयर करें कि भाई पैलियोलिथिक साइट में हमें क्या है, कोई भी पर्सन की डेड बॉडी नहीं मिली थी, हमें क्या था, सिर्फ एक ह्यूमन स्कल मिली थी। कहाँ से, पैलियोलिथिक साइट से, हथनोरा से मिली थी हमें, जो कि क्या थी, सिर्फ एक ह्यूमन स्कल थी और उसमें क्या था, पूरी की पूरी बॉडी हमें नहीं मिली थी। फिर अगर हम मीजोलिथिक इम्प्लीमेंट्स की बात करें तो जो मीजोलिथिक के जो इम्प्लीमेंट्स थे ना, वो क्या थे, पैलियोलिथिक के कंपैरिजन में थोड़े से छोटे हो गए थे, थोड़े से शार्प हो गए थे। इसमें क्या है, उनका साइज़ भी लिख रखा है कि भाई कंपैरेटिवली कितने साइज़ के होते थे, जो बाद में जो ग्रोफर्स को मिले हैं उन्होंने नोट डाउन किया है, तो वो क्या है वन टू एट सेंटीमीटर के होते थे और जो कि क्या था, बहुत ज़्यादा शॉर्ट थे पैलियोलिथिक के कंपैरिजन में। इसमें अगर हम बात करें तो मोस्टली आते हैं स्क्रैपर आते हैं, ब्यूरियन आते हैं, बोरर आते हैं, पॉइंट भी है और एक्सेट्रा। तो इनकी अगर शेप्स की बात करें तो ये क्या था, ट्रैपिजियन शेप के थे, कुछ ट्रायंगल्स थे, कुछ एरो हेड्स थे, उनकी क्या है अलग अलग शेप और साइज़ थी। फिर अगर इनके नाम की बात करें या फिर जो मटेरियल यूज़ हुआ था कि भाई कौन सा मटेरियल यूज़ हुआ था, तो पिछले वाले में हमने क्या पढ़ा था पैलियोलिथिक में, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि पैलियोलिथिक के जितने भी इम्प्लीमेंट्स थे वो मोस्टली बनाए जाते थे क्वार्ट्जाइट स्टोन से। लेकिन इसमें क्या चेंज आया है, इसमें जो स्टोन यूज़ किया गया है वो है अगेट का, जेस्पर का, चर्ट का और क्या है और भी कई तरीके के मटेरियल यूज़ हुए हैं, जैसे कि चालकोडोनी हो गया और, और हमें पता नहीं और कुछ किसकी जगह पे, क्वार्ट्जाइट की जगह पे, क्योंकि पैलियोलिथिक में क्या था, क्वार्ट्जाइट बहुत ज़्यादा मात्रा में इस्तेमाल किया जाता था। और कुछ इम्प्लीमेंट्स मिले हैं बोन और हॉर्न के भी मिले हैं, यानी कि जो इन एनिमल्स की हड्डी से जो हथियार बनाए जाते थे या क्या था, जानवरों के सींग से, जैसे कि कोई भी जानवर हो गया, जैसे कि गैंडा हो गया, है ना, तो जो राइनोसोरस होता है उसका क्या होता है, सींग होता है, उससे भी क्या है इम्प्लीमेंट्स बनाए जाते थे। या फिर क्या हो गया, हाथी के जो टस्क हो गए उनसे, और भी बहुत सारे हमें इम्प्लीमेंट्स मिले हैं। आप जाके किसी भी म्यूज़ियम वगैरह में देख सकते हैं, मोस्टली जगह पे मिल जाते हैं। फिर अगर हम मीजोलिथिक की बात करें कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स, तो जो इम्पोर्टेंट साइट्स है सबसे पहले वो है एक राजस्थान में, जो कि कोठारी रिवर के पास है, भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में। फिर हम बाघोर की बात करें तो बाघोर से हमें क्या है, एक ह्यूमन स्केलेटन मिला है और तीन कॉपर एरो मिली हैं, यानी कि को, को यानी कि जो वो इम्प्लीमेंट्स थे वो किस शेप में थे? एरो की शेप में थे। और क्या मिला है हमें? कुछ हेड्स, एरो हेड्स मिले हैं। फिर क्या है कि हमें जली हुई हड्डियाँ मिली हैं किसकी? टेम्ड एनिमल्स की, यानी कि जो एनिमल्स उन्होंने पाले थे ना किसी भी पर्सन ने, वो उसके क्या था, पालतू एनिमल्स थे और वो क्या है उस ह्यूमन के साथ दफनाए गए थे। फिर नेक्स्ट साइट की बात करें तो वो है नीम बहेरा मंडापिया, जो कि कहाँ पे है, बाड़मेर डिस्ट्रिक्ट में सिचुएटेड है। इस इसी तरीके से कुछ और डिस्ट्रिक्ट साइट्स भी हैं, जैसे कि बुजावर हो गई, चामू हो गई, तो ये आप थोड़ी बहुत याद कर सकते हैं, अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में प्रेजेंट हैं। फिर गुजरात की अगर हम बात करें तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट साइट है इसमें मेहसाना डिस्ट्रिक्ट में है, जो कि है लंगनाज। और यहाँ पे हमें क्या है, फोर्टीन ह्यूमन स्केलेटन्स मिले हैं। देख सकते हैं आप कि भाई सबसे ज़्यादा ह्यूमन स्केलेटन्स हमें जो मिले हैं वो हमें Mesolithic साइट के मिले हैं। और इसी वजह से जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है ना इस साइट, इस एज की बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अराउंड देखिए आप सोच सकते हैं फोर्टीन ह्यूमन स्केलेटन्स जब उनको खोदा गया होगा, उनके क्या अलग अलग एक्सपेरिमेंट्स किए गए होंगे, अलग अलग जांच की गई होंगी, तो इससे क्या है हमें जो जानकारियाँ हैं वो भी ज़्यादा मिलती हैं, प्लस सटीक मिलती हैं। और हमें बोन्स ऑफ एनिमल्स भी मिली हैं कुछ एनिमल्स की। और इसी तरीके से आप देख सकते हैं अलग अलग साइट्स जो कि है धामसुरा हो गई, पावागढ़ हो गई, तारसंग हो गई, जो कि क्या है अहमदाबाद डिस्ट्रिक्ट में भी है और अलग अलग जगहों पे है। मध्य प्रदेश की अगर हम बात करें तो होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में जो कि आदमगढ़ पे हमें क्या मिले हैं, पच्चीस हज़ार माइक्रोलिथ्स मिले हैं, जहाँ पे क्या था, इंसानों को दफनाया गया था। और क्या है हमें कुछ वाइल्ड और डोमेस्टिक एनिमल्स की भी बॉन्स मिली है, जैसे कि डॉग हो गया, शीप है, गॉट है, काउ हो गई, ऑक्स हो गया, बफेलो, पिग एक्सेट्रा। और हमें क्या है कुछ पॉटरी भी मिली है, यानी कि हम समझ सकते हैं कि भाई इस टाइम में क्या है मिट्टी के जो बर्तन है वो बनाने शुरू हो गए होंगे। और क्या है हमें रॉक्स पे कुछ पेंटिंग्स भी मिली हैं। और जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट साइट में आप जम्बू द्वीप का भी नाम लिख सकते हैं, जो कि क्या था एक रॉक शेल्टर था। यहाँ पे क्या था, अगर रेनी सीज़न की बात करें हम या फिर जो विंटर सीज़न में बात करें तो यहाँ पे क्या था, जो मी मेघा Mesolithic पीपल थे वो क्या थे यहाँ पे शेल्टर लेते थे। भीमबेटका रॉक शेल्टर्स तो मैंने आपको बताया ही है कि भाई ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट साइट्स में से हैं जहाँ पे हमें क्या मिला है, रॉक पेंटिंग्स बहुत सारी मिली हैं। फिर उत्तर प्रदेश की अगर हम बात करें तो इसमें जो प्रतापगढ़ डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे अभी हमें बहुत सारे माइक्रोलिथ्स मिले हैं, होम मेड पेंटिंग्स मिली हैं, होम मेड इम्प्लीमेंट्स मिले हैं, सॉरी, यानी कि सींग से, जानवरों के सींग से जो इम्प्लीमेंट्स, जो वेपन्स बनाए जाते थे, हथियार, वो मिले हैं, फोर्टीन ब्यूरियल्स मिले हैं और सिक्स फायर पिट्स मिली हैं। और भी देख सकते हैं आप जैसे कि अलग अलग जगहों से हमें क्या क्या मिला है, फायर पिट्स मिली है, twelve tine buffalo elephant bones मिले हैं हमें इनके।
और जो दमदमा की बात करें तो यहाँ से भी हमें क्या मिले हैं, यहाँ से हमें माइक्रोलिथ भी मिले हैं, हर सींगों के हथियार भी मिले हैं। प्लस में क्या है, देखिए आप देख सकते हैं ऑर्नामेंट्स भी मिले हैं। मतलब इस टाइम पे जो पीपल थे वो क्या थे, ऑर्नामेंट्स भी पहनते थे, अलग-अलग टाइप की ज्वेलरी भी पहनते थे। और हमें बहुत सारे ब्यूरियल्स मिले हैं, बोन्स मिले हैं। तो ये तो कॉमन सी चीज़ हो गई, आप देख सकते हैं। और ये आप देख सकते हैं कि भाई हमें क्या है, अलग-अलग जगहों से क्या है, अलग-अलग चीज़ें मिली हैं। जैसे कि अब इसमें देखिए लिखा हुआ है कि जो मोहराना पहर है, यहाँ से हमें क्या है, रॉक पेंटिंग्स मिली हैं। किसकी, चैरियट की और हॉर्सेस की, यानी कि हॉर्स को, हॉर्सेस को क्या है, टेम किया जाता था, उन्हें पाला जाता था और पीछे क्या बांधा जाता था, हॉर्सेस के जो रथ होता था उसकी भी हमें पेंटिंग्स मिली हैं। ये मतलब अलग-अलग जो डिस्कवरीज हुई हैं, अलग-अलग जो चीज़ें मिली हैं, वो इसमें क्या है, सारी चीज़ें ऐड की गई हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं जो आप देख सकते हैं। फिर बिहार में अगर हम बात करें तो वो है राजगीर, जो कि भागलपुर डिस्ट्रिक्ट में है, यहाँ से भी हमें बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। झारखंड में जो कि रांची डिस्ट्रिक्ट में है, पलामू हो गई, कुछ झारिया हो गई, यहाँ से भी हमें कुछ एविडेंसेस मिले हैं। वेस्ट बंगाल में है और क्या है, उड़ीसा से भी, मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट से भी हमें कुछ चीज़ें मिली हैं, एविडेंसेस बहुत सारे मिले हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें तो हमें महाराष्ट्र डिस्ट्रिक्ट जो कि मुंबई के पास में है खांडीवली, वहाँ से हमें कोंकण हो गया, कौशुशोल हो गया, जैनियार हो गया, यहाँ जलगढ़ हो गया, यहाँ से भी हमें क्या है, ये अलग अलग साइट्स हैं Mesolithic टाइम पीरियड की। आंध्र प्रदेश में है गुंटूर डिस्ट्रिक्ट में नागार्जुन कोंडा हो गया, कुरनूल डिस्ट्रिक्ट में गिलदूर हो गया, और क्या है चित्तूर डिस्ट्रिक्ट में भी है। तो ये अलग अलग साइट्स हैं जो कि आप देख सकते हैं। फिर कर्नाटका की अगर हम बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट है, क्या कि भाई जो झलहल्ली जो साइट है ना, वहाँ पे क्या है, एक स्पेसिफिक क्वार्ट्ज क्वार्ट्जाइट इंडस्ट्री मिली है, यानी कि हमें यहाँ पे क्या है, एक डी शेप की स्लांट एरोहेड मिला है, यानी कि एक तीर मिला है जो किस चीज़ का बना हुआ है, क्वार्ट्जाइट का बना हुआ है, और क्या है, एक डी शेप का तीर मिला है। तो ये क्या है, नोट करने वाली चीज़ आप देख सकते हैं। फिर अगर हम बात करें तो तमिलनाडु में, तमिलनाडु की भी बहुत सारी साइट्स यहाँ पे लिखी हुई है जो कि आप देख सकते हैं। इतना ज़्यादा मोस्ट मतलब याद करने की ज़रूरत नहीं है, हर एक साइट को आप थोड़ा सा कॉमन सा एग्जाम्पल लगा सकते हैं। तो जो कयामोली जो साइट है वहाँ पे हमें क्या मिला है, माउंट्स मिले हैं किसके, सैंड के, जिसको क्या कहा जाता है, टेरी कहा जाता है लोकल लैंग्वेज में। तो ये जो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, मोस्टली जो आपको क्या है, क्या याद रखना है, कुछ एक दो साइट्स जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है जहाँ से हमें बहुत सारे एविडेंसेस मिले हैं, प्लस में कुछ नया मिला है वो आपको याद रखने की ज़रूरत है। प्लस में जो एनिमल्स थे वो कौन कौन से थे, कौन से एनिमल्स को टेम किया जाता था, जो उनकी ह्यूमन लाइफ है वो कैसी थी, किस तरीके से रहते थे, उनका शेल्टर कैसा होता था। तो ये सब आपको क्या है थोड़ा सा दिमाग में रखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये क्या है क्वेश्चंस में पूछा जाता है कि भाई कौन सा जो एज थी जिसमें जो एनिमल्स को टेम करना शुरू किया गया था, तो वो कौन सी थी, Mesolithic थी। तो इन सब के बारे में क्या है आप पढ़ सकते हैं। तो आई होप आज को आपका आज, आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। Thank you and have a nice day. और लेक्चर कैसा लगा आपको प्लीज़ कमेंट करिएगा। बाकी thank you and have a nice day.